IPL auction से पहले रिश्रप पंत ने मचाई संसनी एक ट्वीट ने सब को किया है रान क्या पंत छोड़ेंगे दिल्ली का साथ दुनिया की सबसे बड़ी और लोग प्रिये T20 लीग IPL के अगले सीजन को लेकर फैंस बेहद उत्साहित है IPL का 28 सीजन बहुत ज्यादा खास होने वाला है क्योंकि सीजन की शुरुवात से पहले मेगा उक्षन होने वाली है जिसमें तमाम खिलाडी नई टीमों में शामिल होते हुए नजर आ सकते हैं BCCI की और से IPL 2025 की मेगा उक्षन से पहले रिटेंशन से संबंदित जरूरी दिशा निर्देश भी जारी कर दिये गए हैं रिटेंशन नियमों में बदलाव किया गया है जिससे मेगा उक्षन को और भी ज्यादा दिल्चस्प बना दिया गया है इस बार कई खिलाडियों ने अपनी टीम बदलने की उम्मीद दी है इसमें भारतिये टेस्ट और वंडे कप्तान रोहित शर्मा, स्टार विकेट कीपर बलेवाज रिशाप पंथ और केयल रहुल जैसे समेथ कई बड़े भारतिये खिलाडियों का नाम भी शामिल है टीम बदलने की चर्चा के बीच रिशाप पंथ ने सोशल मीडिया पर एक ऐसा पोस्ट किया है जिसने उनके दिल्ली कैपिटल्स को छोडने की अटकलों को और भी ज्यादा बढ़ा दिया है दरसल रिशाप पंथ ने IPL 2025 से पहले होने वाली मेगा उक्षन का हिस्सा होने का संकेत दे दिया है भारतिय स्टार विकेट कीपर बलेबाज रिशाप पंथ ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट किया जिसमें उन्होंने मेगा उक्षन को लेकर एक सवाल पूछा है हैरानी की बात यह है कि ये पोस्ट उन्होंने शुकरवार देर रात को किया इस पोस्ट में रिशाप पंथ ने लिखा अगर आउक्षन में जाऊं तो मैं बिकूंगा या नहीं हाँ तो कितने में दरसल पंथ ने सीधा सीधा फैंस से अपनी कीमत पूछी है इस पर फैंस ने मज़ेदार जवाब दिये है कुछ फैंस ने पंथ की उनकी वैल्यू बताई है तो कुछ ने अलग सला दी है फैंस ने अपने अपने हिसाब से पंथ को उनकी कीमत बताई है किसी ने 22 करोड किसी ने 20 तो किसी ने 18 करोड रुपए कहा है वहीं कुछ फैंस ने उन्हें सला दी है कि वो किस फ्रेंचाइज में जा सकते हैं एक फैन ने पंत को पंजाब किंग्स तो एक ने चेनई सूपर किंग्स में आने के लिए कहा अब ऐसे में रिशब पंत ने दिली कैपिटल्स के फैंस को भी हैरान करके रख दिया है साथ ही में दिली कैपिटल्स के टीम मोनस भी इस पोस्ट को देखकर काफी ज्यादा चिंतित हो सकते हैं कि क्या कहीं रिशब पंत दिली कैपिटल्स को छोड़ने का विचार तो नहीं कर रहे हैं आईपियल के अठारवे सीजन से पहले BCCI ने खिलाडियों को बड़ा तौफा दे दिया है अगले सीजन से हर खिलाडी को BCCI मैच्च फीक्स देगा BCCI सचव जैशाह ने इसका एलाम किया था कब होने वाली है आईपियल की आउक्षन तमाम मीडिया रिपोर्ट्स इस बात का दावा कर रही है कि आईपियल 2025 की आउक्षन नवंबर के महीने में दूसरे या तीसरे हफ़ते में की जा सकती है जहां इस बार आईपियल आउक्षन का योजन भारत के बाहर साओधी अरप में किया जा सकता है जबकि आउक्टूबर के महीने के अंत तक सभी टीमों को अपनी रिटेंशन लिस्ट का भी ऐलान करना है कि टीम में किस खिलाडी को रिटेन करने वाली है और किस खिलाडी को अपनी टीम में से निकालने वाली है अब देखना होगा कि तमाम IPLT में और दिल्ली कैपिटल्स क्या भारतिय क्रिकेट के बड़े चहरों को टीम में रखती है या उन्हें टीम में से जाने देती है